Hello class, welcome back बच्चों। तो बेटा आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना नया लेक्चर। बाबू आज हम एक नया कंसेप्ट स्टार्ट करेंगे और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करने की कोशिश करेंगे। लो प्यारे बच्चों, आप सब मेरे साथ साथ बेटा लिख रहे हो, कंसेप्ट पहले नोट डाउन करो। Concept number twenty eight, treatment of undistributed profit losses at the time of admission. आप मेरे साथ साथ पहले बेटा थ्योरी नोट करेंगे, फिर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे बेटा। तो कंसेप्ट नंबर अट्ठाईस की हेडिंग है बेटा ट्रीटमेंट ऑफ UNDISTRIBUTED PROFIT और losses at the time of admission.
लो प्यारे बच्चों, कुछ चर्चाओं को आगे बढ़ाते हैं, बहुत आराम से मेरी बात सुनना। बेटा मैंने कंसेप्ट का नाम लिखा है what would be the treatment of undistributed profit if any existed at the time of admission. अगर कोई एडमिशन के टाइम पर मान लो बेटा ए बी पुराने पार्टनर हैं, let's suppose उनकी रेशो बेटा फाइव रेशो थ्री है, और बेटा आज एडमिशन हो रहा है सी का बेटा on first of April two thousand and twenty one, और बेटा at the time of admission जब हमने बैलेंस शीट प्रिपेयर करी तो बहुत सारे UNDISTRIBUTED PROFIT हो सकते हैं बेटा फर्म के पास, या बहुत सारे UNDISTRIBUTED LOSSES. तो बेटा ऐसे केसेस में अनडिस्ट्रीब्यूटेड या प्रॉफिट का क्या करना चाहिए? मेरे प्यारे बच्चों लॉजिक पांच मिनट में समझ में आएगा। मैंने लिख दिया ऐसे केसेस में बेटा सारे UNDISTRIBUTED PROFIT चाहे है लॉस, बांट दो बेटा ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में। मैंने तो लिख दिया बेटा बांट दो इसको ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में, और कुछ मैंने UNDISTRIBUTED PROFIT के नाम लिख दिया और कुछ बेटा मैंने UNDISTRIBUTED LOSSES के नाम लिख दिए। मेरे प्यारे बच्चों अब मैं जानना चाहता हूं, बताना चाहता हूं आपको कि क्यों बांटना है ये ओल्ड पार्टनर में। बाबू देखो, मैं एक बात बहुत आराम से समझाने की कोशिश करता हूं, मुझे स्पेस की रिक्वायरमेंट है, मैं इतना पोर्शन रब कर रहा हूं एक बार। लो बेटा आप इसको नोट डाउन कर चुके हो, मैं रब कर रहा हूं, फिर समझाता हूं बेटा आपको। लो बेटा मैं आपको समझाना शुरू करता हूं एक एग्जाम्पल से मेरे प्यारे बच्चों, लो समझो। बेटा ए और बी ने ना बिजनेस स्टार्ट किया था first of April two thousand seventeen को। ए और बी ने बिजनेस स्टार्ट किया first of April two thousand seventeen को बेटा, और दो लाख रुपए लगाकर, मान लो एक एक लाख रुपए डाले दोनों ने, दो लाख रुपए लगाकर बिजनेस स्टार्ट किया। मेरे प्यारे बच्चों ये अठारह में प्रॉफिट कमाया इन्होंने, उन्नीस में प्रॉफिट कमाया, बीस में प्रॉफिट कमाया, इक्कीस में कमाया, और आज thirty first of March twenty one है। आज सी ने कहा मुझे एंट्री दे दो, मैं आपकी फर्म में पार्टनर बनना चाहता हूं, मुझे एंट्री दे दो। बेटा आज के दिन जब बैलेंस शीट दिखाई दे रही थी तो दिखने में कैसी दिखाई दे रही थी ये समझाता हूं। बेटा आज जब बैलेंस शीट हमने देखी तो सबसे पहले लिखी हुई थी कैपिटल ए और बी की। मेरे प्यारे बच्चों देखो, हर एक का ना अकाउंट्स को रिप्रेजेंट करने का ना तरीका अलग है। अब हम ऐसा नहीं कह सकते तो मेरे हिसाब से ही चल, मेरे हिसाब से अकाउंट्स बना। मेरे प्यारे बच्चों देखो, इन्होंने ना कैपिटल को आज भी एक एक लाख रुपए दिखाया हुआ है, आज भी एक एक लाख रुपए दिखाया हुआ है। अच्छा बेटा, पहले शुरुआत भी एक एक लाख से की थी, आज भी एक एक लाख दिखाया हुआ है, लेकिन इन्होंने ना प्रॉफिट्स को अलग दिखाया हुआ है। बेटा एक तो प्रॉफिट का नाम लिखा हुआ है जनरल रिजर्व और एक नाम लिखा हुआ है पी एंड एल अकाउंट। बेटा इसमें दिखाए हुए हैं पांच लाख रुपए और इसमें दिखाए हुए हैं मेरे प्यारे बच्चों दो लाख रुपए। बेटा इसमें दिखाए हुए हैं जनरल रिजर्व में दो लाख रुपए और बेटा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में दिखाए हुए हैं मेरे प्यारे बच्चों पांच लाख रुपए। लो मैं थोड़ा सा एनालिसिस करता हूं बेटा, इस चीज को समझाने की कोशिश करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों देखो एक बात समझ लो, ये दोनों ही ना बेटा फ्री प्रॉफिट्स होते हैं, ये दोनों ही बेटा फ्री प्रॉफिट्स होते हैं। आप अभी इस चीज को जानने के लिए बहुत छोटे हो, फ्री प्रॉफिट्स क्या होते हैं, लेकिन थोड़ी सी चर्चा करता हूं बेटा। सी ए में कहीं समझाया जाता है आपको फ्री प्रॉफिट्स क्या होते हैं। बेटा ये फ्री प्रॉफिट्स होते हैं, that means इसके साथ कोई भी लायबिलिटी नहीं जुड़ी होती, कोई भी लायबिलिटी ना तो जनरल रिजर्व के साथ जुड़ी हुई है मेरे प्यारे बच्चों, ना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के साथ जुड़ी हुई है। बेटा ये प्रॉफिट ही है, ये वो प्रॉफिट है बेटा जो आपने चार साल में कमाया, ये सात लाख का प्रॉफिट कमाया था आपने। बेटा कायदे से तो पी एंड एल में बैलेंस लिखना चाहिए था आपको सात लाख रुपए, लेकिन आपने क्या करा, एक बार ना बेटा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से जनरल रिजर्व में भी दो लाख रुपए ट्रांसफर कर दिए। बेटा क्यों ट्रांसफर करे? बेटा देखो हम रिजर्व्स में पैसा रखते हैं फॉर the unknown liability.
बेटा एक कभी अननोन लाइबिलिटी ना अराइज हो जाए, हमने कभी देखी नहीं बेटा, लेकिन बिजनेस में बहुत सारी चीजें अननोन है बेटा, बिजनेस is totally uncertain. तो मैंने क्या करा बेटा, मैंने कायदे से प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में सात लाख दिखाने थे। देखो अगर मैं प्रॉपर अकाउंटिंग की बात करूं तो हम तो बेटा कैपिटल ही बढ़ाते रहते हैं। याद करो हम P and L appropriation account बनाते थे, अगर कोई प्रॉफिट बचता था फटाफट से कैपिटल बढ़ा देते थे, यही तो करते थे। आखिरी में टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ए की कैपिटल में और बी की कैपिटल में प्रॉफिट को बांट दिया। सही तरीका तो ये था अकाउंट्स बनाने का, लेकिन ये सही तरीके से मान लो बना ही नहीं रहे बेटा, इनका अकाउंट्स रिप्रेजेंट करने का तरीका अलग है। कैपिटल एक एक लाख रुपए ही दिखाई, प्रॉफिट दिखाना था इनको सात लाख, लेकिन बेटा इसी साल के बीच में इन्होंने क्या करा, अपने सात लाख के प्रॉफिट में से दो लाख का प्रॉफिट जनरल रिजर्व में ट्रांसफर कर दिया फॉर सम अननोन लाइबिलिटी। इन्होंने कहा कभी कोई अननोन लाइबिलिटी अगर अकर हो गई तो हम क्या करेंगे, इस दो लाख रुपए से उसको मीट आउट कर लेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों ये दोनों ही फ्री प्रॉफिट होते हैं, कोई लाइबिलिटी इसके अगेंस्ट अभी तक नहीं है बेटा। ये तो आपने संभाल के रखा हुआ है कि कभी कोई अननोन लाइबिलिटी आ गई तो पे करा जा सकता है बेटा। तो मेरे प्यारे बच्चों ये दोनों फ्री प्रॉफिट है। चलो जी थोड़ी सी बात समझ में आने लगी कि कैसे अकाउंट प्रेजेंट होने चाहिए थे। कायदे से तो इन दोनों की कैपिटल बढ़ जानी चाहिए थी बेटा, ये नाइन लाख यहां पर टोटल आना चाहिए था, ये सेवन लाख का प्रॉफिट हमेशा कैपिटल में ऐड होता है। नहीं करा तुमने कोई दिक्कत नहीं बेटा, आपने जनरल रिजर्व अलग दिखाया, आपने प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस अलग दिखाया, मैंने लिख दिया बेटा। अब मेरी एक बात को समझने की कोशिश करो बेटा, चलो हमने ये तो समझ लिया कि अकाउंट्स कैसे और लिखा जा सकता था, अब एक बात और समझने की कोशिश करो, why they belong to the A and B. मेरे प्यारे बच्चों आप खुद सोचो, क्या अभी तक सी का कोई रोल है? ये जो मेरी बैलेंस शीट है बेटा thirty first of March twenty one की है, क्या अभी तक सी पिक्चर में है? नहीं। क्या अभी तक मेरे बिजनेस में सी ने मेहनत करी? नहीं बेटा, ए और बी ने दिन रात मेहनत करके चार साल में बेटा यहां पहुंचे हैं बेटा। सिर्फ सात लाख का ही तो प्रॉफिट कमाया, कोई बहुत लंबा चौड़ा पहाड़ थोड़ी खड़ा कर दिया। बाबू ये सात लाख रुपए किसको मिलने चाहिए बेटा? जिसने कमाए हैं, जिसने मेहनत करी है। तो मैंने भी तो यही लिखा था बेटा कंसेप्ट नंबर अट्ठाईस में कि बेटा अगर कोई भी UNDISTRIBUTED PROFIT, कोई भी बेटा अगर अनडिस्ट्रीब्यूटेड लॉस या बेटा कोई रिजर्व कुछ भी पड़ा है बेटा, they will belong to the old partners और उनको ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में बांट दिया जाना चाहिए बेटा, क्योंकि ये कमाने वाले ओल्ड पार्टनर है, ये सात लाख रुपए कमाने वाले ओल्ड पार्टनर है मेरे प्यारे बच्चों। तो जैसे ही सी का एडमिशन होगा बेटा इसको बांट दिया जाना चाहिए। अच्छा अगर नहीं बांटे तो क्या होगा, मैं ये भी बात समझा देता हूं बेटा ताकि और एनालिसिस क्लियर हो जाए। मेरे प्यारे बच्चों बताता हूं, देखो एक बात ध्यान रख लेना, जिस दिन बेटा बैलेंस शीट में ये नाम लिखा गया ना सी, मैं बता देता हूं। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, मान लो ये इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस की बैलेंस शीट है और नाम लिखा गया पार्टनर कैपिटल में ए बी सी, और तीनों ने मान लो बेटा अब एक एक लाख रुपए लगा रखे है, तीन लाख, और बेटा जनरल रिजर्व पड़ा है दो लाख का, और इस साल भी प्रॉफिट हुआ बेटा पचास हजार का, तो ये बैलेंस हो गया पांच लाख पचास हजार। एक बात ध्यान रख लेना, मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता देता हूं, जिस दिन सी का एडमिशन हो गया और बैलेंस शीट में नाम लिखा गया सी का, उस दिन बेटा बैलेंस शीट की सारी एसेट्स, सारी लाइबिलिटीज और सारे रिजर्व पे सी का बिल्कुल बराबर का हिस्सा आ गया। ध्यान रख लेना बेटा, तभी बेटा सी के आने से पहले ये निपटा डालो बेटा, जो आपने कमाया है वो आपका है बेटा, निपटा डालो, खा जाओ बेटा। अगर आपने नहीं बांटा और अगली बैलेंस शीट में सी का नाम जुड़ गया और बेटा ये सब दिखाई दे रहे हैं, तो मेरे प्यारे बच्चों सी को भी उसी रेशो में आपको शेयर देना पड़ेगा जिस रेशो में आप प्रॉफिट देते हो बेटा। फ्यूचर में अगर कभी बवाल हो गया ना आपका बेटा, आप जिस मर्जी कोर्ट ऑफ लॉ में चले जाना, कोर्ट कहेगी अच्छा बैलेंस शीट में सी एग्जिस्ट करता है, अच्छा इतना सामान पड़ा है, सी का बेटा वही हिस्सा है। मान लो अगर सी को आपने इक्वल शेयर दिया तो, तो बेटा सी को इक्वल हिस्सा ही देना पड़ेगा सब प्रॉफिट्स में से, सब एसेट्स में से। मेरे प्यारे बच्चों इसी वजह से कहा जाता है जब एडमिशन होता है बेटा आपके पास जो प्रॉफिट बचे हैं या कोई लॉस भी कमाया, लॉस कहां देखने को मिलेगा बेटा? लॉस बेटा बैलेंस शीट में एसेट साइड देखने को मिलेगा। मेरे प्यारे बच्चों एसेट साइड देखने को मिलेगा। क्या नाम होगा बेटा? देखो वैसे तो यहां प्रॉफिट है, प्रॉफिट और लॉस इकट्ठे नहीं हो सकते बैलेंस शीट में, लेकिन मैं लिख देता हूं profit and loss account दो लाख, एसेट साइड में लिखा है, that means it is a loss, that means it is a loss. बेटा एसेट्स हमेशा डेबिट होती हैं, एसेट्स हमेशा डेबिट होती हैं बेटा, यानी कि ये प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस है, और डेबिट बैलेंस है बेटा, याद करो नॉमिनल अकाउंट का रूल बता देता हूं बेटा, पी एंड एल अकाउंट एक नॉमिनल अकाउंट होता है, याद करो मैंने अपने फर्स्ट लेक्चर में बोला था, debit all the expenses and losses, सारे एक्सपेंसेस सारे लॉसेस डेबिट होते हैं। और अगर कोई पी एंड एल का बैलेंस एसेट साइड में दिखाई दे रहा है, that means it is a debit balance, और डेबिट है मतलब बेटा लॉस है। अगर आपको कह दे पी एंड एल का क्रेडिट बैलेंस है, ये देखो मैंने लिखा पी एंड एल का क्रेडिट बैलेंस, that means बेटा क्रेडिट है ना, ये लाइबिलिटी में जाएगा और ये हमारा प्रॉफिट है बेटा। और अगर कोई पी एंड एल का डेबिट बैलेंस है, that means ये एसेट में जाएगा और ये हमारा बच्चों लॉस है बेटा। दोनों कभी इकट्ठे देखने को नहीं मिलेंगे, या तो बिजनेस में प्रॉफिट होता है या लॉसेस होते हैं, दोनों इकट्ठे कभी नहीं होते बेटा। चाहे आपने प्रॉफिट कमाया चाहे लॉस कमाया, it will belong to the बेटा old partner and it will be distributed among the old partner in old ratio. बेटा ये आपको ओल्ड पार्टनर में बांटना पड़ेगा, ओल्ड रेशियो में बांटना पड़ेगा, क्योंकि इनके मेहनत की कमाई है प्यारे बच्चों। धीरे धीरे आप पहले मेरे से एग्जाम्पल समझेंगे बेटा, फिर मैं क्वेश्चन पे उतारूंगा आपको, एकदम क्वेश्चन नहीं कर रहे। लो प्यारे बच्चों बात करते हैं, मैंने अभी काफी बात कर ली आपसे, अब प्रैक्टिकल करने का नंबर आ चुका है प्यारे बच्चों। लो बढ़ते हैं बेटा, जितना सीख सकते हो ना मुझसे अकाउंट उतना सीख लो। हाईएस्ट लेवल ऑफ अकाउंटिंग मैं जानता हूं, जितना आपको कमाना है बेटा कमा लो, लूट लो बेटा आज अकाउंट्स। लो प्यारे बच्चों, तो मैं बातें करने जा रहा हूं आपके साथ बहुत सारी। मैंने बहुत सारे रिजर्व के नाम लिखे हैं, मैंने बहुत सारे लॉसेस के नाम भी लिखे हैं, लेकिन चर्चा सब पे नहीं करी बेटा, धीरे धीरे करेंगे बेटा चर्चा, घबराना नहीं। लो लो मेरे प्यारे बच्चों, करते हैं बात। एग्जाम्पल नंबर वन, लो मेरे प्यारे बच्चों, मैंने एक केस बनाने की कोशिश करी बेटा, बहुत सारे एग्जाम्पल पे हम चर्चा करते चलेंगे मेरे प्यारे बच्चों और समझते चलेंगे। बेटा मैंने लिखा A and B are partner in a firm having P S R of two ratio one. बेटा ए और बी पार्टनर है, उनकी ओल्ड रेशो दे रखी है टू रेशो वन। कहता है C enter into the partnership for one fourth share. बेटा सी पार्टनरशिप में आया है वन फोर्थ शेयर के लिए। At the time of admission general reserve stand at two lakh and P and L credit balance stand at one lakh. मेरे प्यारे बच्चों, एडमिशन के टाइम पर जनरल रिजर्व दो लाख रुपए का है और प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस, that means बेटा ये लाइबिलिटी में लिखा होगा, that means it is a profit. बेटा प्रॉफिट एक लाख रुपए का है। बेटा ये फ्री प्रॉफिट्स होते हैं बेटा, बेधड़क बांट दो बेटा, कुछ सोचना भी नहीं। अभी आपको अभी आप बहुत एक्साइटेड हो ये जानने के लिए फ्री प्रॉफिट्स क्या होते हैं। बेटा करूंगा थोड़ी सी चर्चा पक्का, आज के लेक्चर में ही करके जाऊंगा बेटा, अभी चीजों को समझेंगे बेटा, पहले आगे बढ़ते हैं। लो बेटा कहता है कि जनरल रिजर्व और प्रॉफिट एंड लॉस एग्जिस्ट कर रहे हैं टू लाख और वन लाख। मेरे प्यारे बच्चों एडमिशन के टाइम पर ये एग्जिस्ट कर रहे हैं बेटा, सी के आने से पहले बांट दो। सी को आपने पार्टनरशिप में ले लिया वन फोर्थ शेयर के लिए, बहुत अच्छा किया बेटा, लेकिन ये प्रॉफिट ओल्ड पार्टनर को बिलोंग करते हैं बेटा, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके कमाए, तो उन्हीं में बंटने चाहिए। ठीक है जी, बांट दो। बांटेंगे कैसे? अब आप मुझसे उम्मीद करोगे कि मैं जर्नल एंट्री बताऊं बेटा, लेकिन मैं चाहता नहीं बताना, आप खुद बना सकते हो। आप खुद सोचो बेटा, जनरल रिजर्व लायबिलिटी में दिखाया जाता है मेरे प्यारे बच्चों, प्रॉफिट एंड लॉस लायबिलिटी में दिखाया जाता है। और मैं क्या कर रहा हूं बेटा, इसको बांट रहा हूं।
लाइबिलिटी हमेशा क्रेडिट होती है बेटा। बुक से खत्म कर रहा हूं मैं बेटा, बुक से खत्म करने के लिए क्या करो, डेबिट कर दो, बांट दो, खत्म करो बेटा। ओल्ड पार्टनर्स में बांट दो, ओल्ड रेशो में बेटा, खत्म करो बुक से। बेटा क्रेडिट चीज को बुक से खत्म करना है, क्या करूं, डेबिट कर दो। सोचना क्या है प्यारे बच्चों, general reserve account debit, general reserve account debit, ठीक है जी। कंबाइंड एंट्री कर दो बेटा, पी एंड एल साथ साथ बांट दो। Profit and loss account debit, profit and loss account debit, ठीक है जी। किसमें बांटना है बेटा, ओल्ड पार्टनर in old ratio. To A's capital account, to B's capital account. मेरे प्यारे बच्चों ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशो, दो लाख रुपए का जनरल रिजर्व, एक लाख रुपए का प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस। बेटा बांट दो बेटा ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में। बेटा ए भी ओल्ड पार्टनर है, बी भी ओल्ड पार्टनर है, इनकी रेशो है टू रेशो वन, बांट दो प्यारे बच्चों। तीन लाख रुपए को बेटा टू रेशो वन में बांटना है, दो लाख ए को मिल जाएंगे बेटा और बी को एक लाख रुपए मिल जाएंगे। नरेशन लिखो, being reserves distributed, being reserves distributed. लो प्यारे बच्चों जर्नल एंट्री खत्म। क्या ये इतना सिंपल है? बिल्कुल इतना सिंपल है बेटा। मैंने आपको क्या बोला, कोई भी रिजर्व एग्जिस्ट करता है बेटा बाट खाओ, बाट जाओ बेटा, छोड़ना नहीं है। कोई रिजर्व एग्जिस्ट करता है बेटा बांट दो, बेधड़क बांट दो बेटा। लो प्यारे बच्चों ओल्ड पार्टनर में बांट दिया, ओल्ड रेशो में बांट दिया, बहुत सिंपल तरीके से बांट दिया। लो फर्दर केस बनाते हैं, बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल करेंगे बेटा। लो मैं रब करता हूं बेटा, मैं रब कर रहा हूं बेटा, फटाफट से आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल बेटा, मैं फटाफट से एग्जाम्पल चेंज करता जाऊंगा, नई नई बातें करते चले जाएंगे। लो जी एग्जाम्पल नंबर टू बाबू, इस बार पीएसआर है five ratio three, general reserve exist करता है बेटा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड और बेटा profit and loss debit balance है हमारे पास अस्सी हजार रुपए का। लो प्यारे बच्चों डेबिट बैलेंस है, that means बेटा एसेट साइड लिखा हुआ है प्रॉफिट एंड लॉस अस्सी हजार, ये मेरा लॉस है। Debit all the expenses and losses, सारे एक्सपेंसेस सारे लॉसेस डेबिट होते हैं। अगर पी एंड एल डेबिट में है बेटा, एसेट में है, that means it is a loss. तो बेटा ये मुझे अस्सी हजार दिया हुआ है, जनरल रिजर्व मुझे एक लाख साठ हजार रुपए दिया है, बांटो। कंबाइंड एंट्री नहीं हो सकती बेटा, कंबाइंड एंट्री तभी होती है जब दो शर्तें पूरी करती है। अगर सेम डेट है पहली बात, और बेटा सेम ट्रीटमेंट है उसका, यहाँ ट्रीटमेंट सेम नहीं है बेटा, एक चीज लायबिलिटी है एक चीज एसेट है बेटा, ट्रीटमेंट सेम नहीं है, तो कंबाइंड एंट्री नहीं होगी। बहुत आराम से समझो बेटा। General reserve also belong to the old partner in a old ratio and P and L is also belong to the old partner in a old ratio.
बेटा इसको बुक से खत्म करना है, ये लाइबिलिटी है, क्रेडिट होती है बेटा। बुक से खत्म करने के लिए debit, general reserve account debit, general reserve account debit to A's capital account to B's capital account, being reserve distributed. बेटा दो लाख का प्रॉफिट बिजनेस में, sorry one lakh sixty thousand के बेटा रिजर्व बिजनेस में थे, बांट दो ओल्ड पार्टनर में ओल्ड रेशो में, तो बेटा फाइव रेशो थ्री में आप बांट दो, ए को मिलेगा वन लाख और बेटा बी को मिलेगा सिक्सटी थाउजेंड। खा जाओ बेटा प्रॉफिट। बेटा what about losses, अगर प्रॉफिट आपको बिलोंग करते हैं तो बेटा लॉस भी आपको बिलोंग करते हैं, और बेटा लॉस डेबिट है, इसको बुक से खत्म करने के लिए, बांटने के लिए क्रेडिट करना पड़ेगा बेटा। लॉसेस हैं बेटा एसेट में लिखे हैं, डेबिट है बेटा, कोई चीज डेबिट है और उसे बुक से खत्म करना है प्यारे बच्चों, कैसे खत्म हो सकती है? क्रेडिट में लिख दो तभी खत्म हो सकती है। और बेटा लो एस कैपिटल डेबिट मैं क्रेडिट में लिखकर खत्म करूंगा। बेटा पार्टनर में कहां बटेगा? डेबिट में। A's capital debit, B's capital debit to P and L account. अस्सी हजार रुपए हैं बेटा, बांट दो ओल्ड रेशो में फाइव रेशो थ्री में, being losses distributed, being losses distributed. लो मेरे प्यारे बच्चों इतना ही आसान है लो, लेकिन मैं आपको फिर बोलता हूं बेटा आपको रीड करना आना चाहिए। क्या हुआ बेटा, देखो रीड करोगे अगर तो बड़े फायदे में रहोगे बेटा, रीड करना सीखो। जनरल रिजर्व एग्जिस्ट था, देखो बेटा बैलेंस शीट में आपने ए की कैपिटल दिखाई, बी की कैपिटल दिखाई, जनरल रिजर्व दिखा रखे थे वन लाख सिक्सटी थाउजेंड के। मेरे प्यारे बच्चों आपने खत्म कैसे करा? आपने जनरल रिजर्व बुक से खत्म कर दिया, कैपिटल बढ़ा दी। देख लो यही नहीं हुआ क्या? देखो देखो रीड करना आना चाहिए। आप रट्टेबाज हो बेटा, हम रट्टेबाज नहीं, हम रट्टे ही नहीं चीजों को, हम तो समझते हैं बेटा। जनरल रिजर्व देखो डेबिट कर दिया, बुक से खत्म कर दिया, बदले में क्या करा बेटा, ए और बी की कैपिटल बढ़ा दी और कुछ भी नहीं करा, ठीक है जी। और बेटा अगर कोई लॉसेस थे तो, तो उससे कैपिटल कम हो जाएगी बेटा, ए और बी की कैपिटल डेबिट कर दिया और लॉसेस बुक से खत्म कर दिए। बेटा कैपिटल अकाउंट में बैलेंस शिफ्ट कर दिया, नगद कुछ नहीं दिया बेटा, कुछ नगद नहीं दिया, आपका प्रॉफिट था ना, ठीक है जी। आपने पहले प्रॉफिट को कैपिटल में ट्रांसफर नहीं करा। आपकी प्रेजेंटेशन कैसे चल रही थी, बैलेंस शीट में कैपिटल दिखा रहे हो, जनरल रिजर्व दिखा रहे हो, पी एंड एल का बैलेंस दिखा रहे हो, बेटा कैपिटल में नहीं बांट रहे।
हम जबकि प्रेजेंटेशन शुरू से ऐसे करके चलते हैं बेटा, हम तो कैपिटल में ही बांट के चलते हैं। चलो आपने जो भी किया, आज हमें वो काम करना पड़ रहा है जो आप पहले नहीं कर पाए। आज हम सारे रिजर्व्स बांट रहे हैं, आपकी कैपिटल बढ़ा रहे हैं, सारे लॉसेस बांट रहे हैं, आपकी कैपिटल को कम कर रहे हैं बेटा। सही प्रेजेंटेशन ही यही है बेटा अकाउंट्स की। तो मेरे प्यारे बच्चों ये था मेरा एनालिसिस। लो जी बढ़ते हैं आगे बेटा और केसेस देखते हैं। बेटा मैंने इसकी बात कर ली, मैंने इसकी बात कर ली, और कोई बात नहीं करी, मैंने इसकी भी बात कर ली। लो जी बच्चे कह रहे हैं और बात करो। लो मेरे प्यारे बच्चों मैं बात करता हूं, सुनो बेटा। मैं बात करता हूं सबसे पहले वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की। मैं सबसे पहले बात करना चाहता हूं बेटा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की। बेटा देखो एक बात समझ लो, मैंने एक रिजर्व तो बनाया, it is for the unknown liability, ठीक है ना। वर्कमैन को कंपनसेशन देने के लिए एक रिजर्व बनाया फॉर the unknown liability, पता नहीं होगी कि नहीं होगी। और मान लो बेटा इसका बैलेंस है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। मान लो बेटा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का बैलेंस है, लो मैं यहां दिखा देता हूं, ए और बी की रेशो है बेटा वन रेशो टू, और बेटा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व दे रखे हैं, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व दे रखे हैं बेटा मुझे क्वेश्चन ने ट्वेंटी थाउजेंड के, ट्वेंटी थाउजेंड के। लो मेरे प्यारे बच्चों बहुत आराम से चीजों को समझते हैं। तो बेटा मैं इसकी बात कर रहा हूं वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के लिए सारे रिजर्व्स क्यों बनाए जाते हैं बेटा। रिजर्व्स का मतलब क्या होता है शायद आपको पता भी ना हो बेटा। रिजर्व का मतलब होता है बेटा जब मैं अपने प्रॉफिट में से एक अमाउंट को सेट असाइड कर देता हूं फॉर सम अननोन लायबिलिटी। बेटा मेरा प्रॉफिट है, मैंने अपने प्रॉफिट में से एक अमाउंट साइड में रख दी बेटा निकालकर फॉर the unknown liability की कोई लायबिलिटी अराइज ना हो जाए। बेटा मैंने बीस हजार रुपए वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व के अलग निकाल के रखे हुए थे। आज सी का एडमिशन हो रहा था, मैंने कहा खा जाओ बेटा इस पैसे को भी, बाद में देखेंगे रिजर्व्स को, ठीक है ना, मेरा को बिलोंग करता है, ओल्ड पार्टनर को बिलोंग करता है, खा जाओ सारे मिलकर। बेटा आज ही क्या हुआ, एक वर्कर का एक्सीडेंट हो गया, ठीक है ना, एक वर्कर का एक्सीडेंट हो गया बेटा, मशीनरी से चोट खा बैठा बेटा, और हुआ क्या बेटा उसका हाथ कट गया थोड़ा सा, और बेटा डॉक्टर पे ले जाना पड़ा, सर्जरी करानी पड़ी, और डॉक्टर ने बेटा आपसे मान लो पैसे चार्ज करे ग्यारह हजार रुपए, डॉक्टर ने आपसे ग्यारह हजार रुपए चार्ज कर लिए। बेटा ये रिजर्व बना ही किस लिए था, वर्कर की चोट लगने के लिए बना था बेटा। अगर वर्कर को कभी कोई चोट लग जाती है तो लायबिलिटी कहां से मीट आउट होगी बेटा, इस प्रॉफिट से जो आपने अलग निकाल के रखे हुए। बेटा ये रिजर्व ही किस लिए है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, वर्कमैन को कंपनसेशन दे देंगे बेटा अगर कभी चोट लगी तो।
तो मेरे प्यारे बच्चों ये रिजर्व फ्री रिजर्व नहीं है। थोड़ी देर पहले मैं एक प्रॉफिट बोल रहा था, फ्री प्रॉफिट होता है। जनरल रिजर्व और profit and loss credit balance के साथ कोई लायबिलिटी जुड़ी नहीं होती, इसके साथ एक लायबिलिटी जुड़ी होती है। अगर बेटा वो लायबिलिटी हुई तो सबसे पहले आपको लायबिलिटी देनी पड़ेगी, और अगर वो लायबिलिटी नहीं हुई बेटा तो बांट दो बेधड़क इसको भी। बेटा यहां पर मैंने क्वेश्चन ने यहां पर मान लो मैंने क्वेश्चन में बोल दिया कि वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम है ग्यारह हजार रुपए का। बेटा एक वर्कर का एक्सीडेंट हो गया और ग्यारह हजार रुपए आपको क्लेम के देने पड़े डॉक्टर को। बेटा ग्यारह हजार रुपए आपने खर्चे हैं बेटा, तो बेटा क्या करोगे ऐसे केसेस में? लो समझो बेटा, मुझे रिजर्व को खत्म तो करना ही है बुक से, तो मैं क्या करूंगा बेटा, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व भी कहां होता है बेटा? बैलेंस शीट में ही होता है, क्रेडिट साइड यानी कि liability side. Workman compensation reserve बीस हजार रुपए। बेटा इसको बुक से खत्म करने के लिए क्या करूं, ये क्रेडिट है डेबिट कर दो, workman compensation reserve account debit, workman compensation reserve account debit amounted to rupees twenty thousand. बेटा इस बीस हजार रुपए में एक लाइबिलिटी आ गई है ग्यारह हजार रुपए की। बेटा लाइबिलिटी खड़ी कर दो, घबराओ नहीं, लाइबिलिटी खड़ी करो। लो जी बेटा रिजर्व से पहले लाइबिलिटी मीट आउट करेंगे, जो बच जाएगा वो मिलेगा ओल्ड पार्टनर को। ये मत करना बेटा बीस हजार रुपए बाट खाए बेटा, क्योंकि ये फ्री प्रॉफिट नहीं है। लो बेटा देखो मैं ये लिख दूं बेटा, वैसे बहुत एक्स्ट्रा नॉलेज हो जाएगी बेटा, ये चर्चा वैसे सी ए में करता हूं मैं। फ्री प्रॉफिट नहीं है ये बेटा, ये अपने साथ एक लाइबिलिटी लेकर आता है बेटा, ये लाइबिलिटी से बचने के लिए है बेटा। तो मेरे प्यारे बच्चों आपने बीस हजार अलग रखे हुए थे, लेकिन ग्यारह हजार रुपए का खर्चा आ गया टू वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। और मैं क्या कर रहा हूं बेटा, हर लाइबिलिटी क्रेडिट होती है, देखो लाइबिलिटी खड़ी कर रहा हूं इस रिजर्व के अगेंस्ट, एक लाइबिलिटी खड़ी कर रहा हूं ग्यारह हजार रुपए। बचे कितने हैं बेटा, नौ हजार रुपए फ्री बच गए हैं बेटा। बांट दो ना ओल्ड पार्टनर में, ओल्ड रेशो में। ये नौ हजार तो बेटा आप किसके हैं, ये ओल्ड ही पार्टनर के हैं प्यारे बच्चों। To A's capital account, to B's capital account, to A's capital account to B's capital account. बेटा नौ हजार को किस रेशो में बांटना है, वन रेशो टू, यानी कि तीन हजार बेटा ए को मिल जाएंगे और छह हजार बी को मिल जाएंगे, being workman compensation reserve distributed. लो प्यारे बच्चों मैंने नरेशन भी लिख दी, मेरे पास स्पेस की कमी थी, आप मैनेज कर लेना। तो प्यारे बच्चों मैंने जनरल रिजर्व की बात करी, मैंने पी एंड एल की बात करी, मैं वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की और बातें करता हूं। बेटा तब क्या होता कि अगर क्वेश्चन ने कोई क्लेम दिया ना होता। लो ये चर्चा करते हैं बेटा, मैं रब कर रहा हूं बेटा और ये चर्चा को आगे बढ़ाता हूं। मान लो बेटा बी केस ऐसा होता कि वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम है नहीं, तो बेटा ऐसे केसेस में क्या करते बेटा? अगर कोई क्लेम नहीं है that means it is also a free profit now.
बेटा इसके अगेंस्ट अगर कोई लाइबिलिटी आई नहीं, आपने बीस हजार अलग रखे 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 और कोई लाइबिलिटी नहीं आई बेटा, तो ऐसे केसेस में बेटा ये बिल्कुल फ्री है बेटा। तो ओल्ड पार्टनर में बांट दो इनको भी ओल्ड रेशो में, to A's capital account and to B's capital account. मेरे प्यारे बच्चों मैं बांट रहा हूं, ratio is one ratio two, यानी कि बेटा ए को मिल जाएंगे बेटा और ये बी को मिल जाएंगे। मैंने बांट दिया बेटा वन रेशो टू में, being workman compensation reserve distributed. लो प्यारे बच्चों मैंने बांट दिया है बेटा। तो बेटा अब मैंने वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की बात कर ली, I hope कि आप अंडरस्टैंड कर चुके होंगे बेटा कि ये चीजें बहुत सिंपल है। General reserve P and L के साथ कोई लाइबिलिटी नहीं होती, बांट दो बिना सोचे समझे। इसके साथ लाइबिलिटी होती है, अगर कोई लाइबिलिटी आई है पहले उस लाइबिलिटी को एडजस्ट करो, जो बच जाए वो बांट दो बेटा। बात करते हैं इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड की बेटा, या इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व की। कमाल की चीज है बेटा ये भी, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व। लो मेरे प्यारे बच्चों समझाता हूं। लो बेटा मैं बोलता हूं आपने इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड बना रखा है बेटा एटी थाउजेंड का at the time of admission, और बैलेंस शीट बेटा, बैलेंस शीट कैसे दिखाई दे रही है मैं ये भी समझा देता हूं। आज इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस की बैलेंस शीट में बेटा आपके पास पड़ा है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड। नाम देखो बेटा इसका क्या है, investment fluctuation fund, investment fluctuation fund eighty thousand, और बेटा एसेट्स में इन्वेस्टमेंट पड़ी हुई है बेटा वन लाख थर्टी थाउजेंड, और ब्रैकेट में लिखा हुआ है market value one lakh ten thousand. लो मेरे प्यारे बच्चों बहुत आराम से चीज को समझना, बहुत आराम से चीज को समझो बेटा। आपको पहले ये बता देता हूं, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड या रिजर्व फ्री प्रॉफिट होता नहीं है। मैंने लिखा फ्री प्रॉफिट और काट दूंगा, ये फ्री प्रॉफिट कभी नहीं होता, ठीक है जी। ये इतना फ्री नहीं है बेटा कि जितने जनरल रिजर्व और पी एंड एल है और बाट खाए बेटा, नहीं बेटा। नाम देखो क्या है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड। मेरे प्यारे बच्चों नाम तो देखो क्या है, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड। बेटा कभी इन्वेस्टमेंट में फ्लक्चुएशन हो जाए ना मेरे प्यारे बच्चों, तो इसी रिजर्व से काम आती है बेटा मीट आउट करने के लिए। समझाता हूं बेटा। बाबू आपकी पार्टनरशिप फर्म थी ए और बी की, और आपने क्या करा, किसी जगह पर इन्वेस्टमेंट कर दी वन लाख थर्टी थाउजेंड की।
और आपको डर लग रहा है बेटा, let suppose ये इन्वेस्टमेंट बेटा शेयर मार्केट में, और आपको बेटा डर लग रहा है कि शेयर मार्केट तो बेटा धड़ाम धड़ाम गिर जाती है, धड़ाम धड़ाम बढ़ जाती है, बेटा आपको डर लग रहा है कहीं ये इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएट ना कर जाए, कहीं ये पैसे गिर ना जाए, खत्म ना हो जाए। तो बेटा आपने क्या करा, आपने एक रिजर्व सेट असाइड कर दिया बेटा अस्सी हजार रुपए का, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड बना दिया बेटा अस्सी हजार रुपए का, कि अगर कभी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में डाउनफॉल हुआ तो हम यहां से मीट आउट कर लेंगे, हम अपने इन प्रॉफिट से मीट आउट कर लेंगे बेटा। और आज बैलेंस शीट में बेटा क्या बोलता है कि मार्केट वैल्यू इसकी एक लाख दस हजार रह गई है। आपने बेटा शेयर खरीदे थे एक लाख तीस हजार रुपए के, आज उनकी मार्केट वैल्यू एक लाख दस हजार की रह गई है, यानी कि बीस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट कम करनी है आपको बेटा। That simply means कि आपको बीस हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट कम करनी है, आपको इन्वेस्टमेंट को वन लाख थर्टी थाउजेंड पर लेकर जाना है बेटा। जो चीज मिल ही नहीं सकती बेटा, ऐसे ही दुआएं करता रहूं कि एक लाख तीस हजार मिल जाएंगे। आज उसकी मार्केट वैल्यू सिर्फ एक लाख दस हजार है बेटा। क्या आपने फंड इसीलिए क्रिएट किया था बेटा? इसी दिन के लिए तो फंड क्रिएट करा था कि अगर कभी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में डाउनफॉल हुआ तो हम यहां से मीट आउट करेंगे। तो प्यारे बच्चों करते क्यों नहीं मीट आउट करो, खत्म करते हैं बेटा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड को बुक से। बेटा again it is a credit balance और बुक से खत्म करने के लिए इसको डेबिट करना पड़ेगा। लो प्यारे बच्चों, investment fluctuation fund account debit, investment fluctuation fund account debit. बेटा अगर ये फ्री होता ना तो एक मिनट लगाता, ए और बी में बांट देता अस्सी हजार रुपए को, एक मिनट भी ना लगाता, क्योंकि ये फ्री नहीं है। पहले इसके अगेंस्ट जो लाइबिलिटी है बेटा उसको कम करो। मेरे प्यारे बच्चों इन्वेस्टमेंट की वैल्यू दिखा रखी है आपने एक लाख तीस हजार, लेकिन मार्केट वैल्यू सिर्फ एक लाख दस हजार है, तो बीस हजार से इन्वेस्टमेंट को आपने कम करना है बेटा। जब एसेट को कम करना है बेटा क्या करो, साइड बदल दो, एसेट को कम करना है, एसेट बेटा ऑलवेज डेबिट बेटा, कम करने के लिए क्रेडिट कर दो। तो बेटा सबसे पहले इन्वेस्टमेंट को मीट आउट करो। मेरे प्यारे बच्चों इन्वेस्टमेंट को मीट आउट करो, इन्वेस्टमेंट बीस हजार रुपए से कम होनी है, पहले उन्हें कम करो। इस अस्सी हजार से बेटा सबसे पहले इन्वेस्टमेंट की वैल्यू को कम कर रहे हो आप, ठीक है जी बेटा कर दिया कम बीस हजार रुपए से। अब साठ हजार जो बच गए बेटा वो फ्री है। आपके पास सिर्फ एक ही लायबिलिटी थी कि अगर कोई इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएट हुई तो आपको वो पूरी करके देनी पड़ेगी, आपने कर दी पूरी। बेटा अब आपके पास साठ हजार रुपए फ्री है मेरे प्यारे बच्चों, बांट दो ना ए और बी में वन रेशो टू में, टू एस कैपिटल अकाउंट और टू बी कैपिटल अकाउंट। बेटा वन रेशो टू में बांटेंगे सिक्सटी थाउजेंड को तो ट्वेंटी थाउजेंड मिलेंगे बेटा ए को, चालीस हजार रुपए मिलेंगे बी को, being investment fluctuation fund distributed.
लो प्यारे बच्चों, तो यहां पर मैंने इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड की भी चर्चा कर ली। मैं इसे खत्म नहीं करता बेटा, एक केस और डिस्कस करता हूं आपसे। लो बेटा एक केस और डिस्कस करता हूं आपसे। लो मान लो मान लो बेटा रेशो चेंज है, मान लो बेटा रेशो इक्वल है, ए और बी की रेशो इक्वल है इस बार, और बेटा मान लो आपको बोलता market value one lakh fifty thousand. ऐसा भी तो हो सकता है बेटा, शेयर मार्केट में नुकसान हो, ये कहां लिखा है बेटा, ये किस किताब में लिखा है, प्रॉफिट हो रखा। आपने शेयर खरीदे थे वन लाख थर्टी थाउजेंड के, आज बेटा उनकी मार्केट वैल्यू डेढ़ लाख रुपए हो चुकी है। बेटा नुकसान इस बार प्रॉफिट हो चुका है, डेढ़ लाख रुपए वैल्यू हो चुकी है। क्या बेटा अब आपको रिजर्व्स की जरूरत है? नहीं बेटा, रिजर्व बेटा तब काम आते हैं जब इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में डाउनफॉल होता। यहां बेटा डाउनफॉल नहीं हुआ, यहां बेटा वैल्यू बढ़ी हुई है, तो बेटा अब ये बिल्कुल फ्री हो जाते हैं बेटा। ऐसे केसेस में ये इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड बिल्कुल फ्री हो जाता है। इसका रोल तभी तक है बेटा जब इसमें डाउनफॉल हो। हम डाउनफॉल को मीट आउट करते हैं बेटा इस रिजर्व से बेटा। अगर वैल्यू बड़ी है बेटा तो इस फंड की क्या जरूरत है मेरे प्यारे बच्चों, फिर तो ये फ्री है बेटा, और फ्री है मेरे प्यारे बच्चों तो बांट दो ना ए और बी में। लो तो बेटा ऐसे केसेस में मैं सिंपल बांट सकता हूं, to A's capital account and to B's capital account equal बांट दिया, इक्वल बांट दिया बेटा चालीस चालीस हजार रुपए। लो जी बेटा एक और मुद्दे की चर्चा करते हैं बेटा। कई बार क्वेश्चन गड़बड़ी करता है, although it is a technically wrong, लेकिन मैं क्या करूं बेटा अगर क्वेश्चन मुझे टेक्निकली गलत दे दिया, मैं तो करूंगा ना। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड बनाए एटी थाउजेंड के और बैलेंस शीट में बेटा इन्वेस्टमेंट ही नहीं दी। मेरे प्यारे बच्चों although question is technically wrong, ऐसा हो नहीं सकता, ठीक है ना। प्रैक्टिकल लाइफ में अगर आप इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड बना रहे हो, वो इसीलिए बना रहे हो बेटा कि आपने कोई इन्वेस्टमेंट की होगी बेटा। लेकिन कई बार मैंने देखा ऐसे क्वेश्चन बोर्ड्स में भी आए हैं कि बेटा इसके रिस्पेक्टिव कोई इन्वेस्टमेंट होती ही नहीं, दी नहीं इन्वेस्टमेंट। तो हम क्या करेंगे बेटा ऐसे केसेस में, जब बेटा इसके रिस्पेक्टिव कोई इन्वेस्टमेंट ही नहीं है बेटा, तो क्या है कि फ्लक्चुएशन कभी होएंगी, कोई फ्लक्चुएशन होएंगी नहीं बेटा। तो ऐसे केसेस में ये दोबारा से फ्री हो जाता है। और अगर ये फ्री प्रॉफिट है बेटा बांट दो इसको, और जैसे मैंने अभी बांटा है बेटा वैसे ही बांट दिया जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों ये तीन केसेस की मैंने चर्चा कर दी इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व में। अगर मार्केट वैल्यू वन थर्टी से बेटा वन टेन हो गई तो तो क्या होगा, तो बेटा फ्री नहीं है, पहले लायबिलिटी मीट आउट करो फिर बांट दो। अगर बेटा वैल्यू डेढ़ लाख हो गई इन्वेस्टमेंट की तो क्या होगा, तो फ्री है बेटा बांट दो। और अगर कुछ दिया ही नहीं बेटा तो भी फ्री है बेटा, तो भी बांट दो। तो प्यारे बच्चों ये तीन बातें मैंने करी इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड से। लो जी बात करते हैं और बेटा बात करते हैं एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड की। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड की बेटा ये सबसे ज्यादा फंसाने वाली चीज है, ध्यान रख लेना। अगर कहीं बोर्ड में फंसोगे तो यहां फंसोगे और आपके दोस्त यार फंसेंगे, पक्का बोल रहा हूं। बेटा देखो, नाम समझ लो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, और शायद मैंने आपके साथ चर्चा की है, मैं आपके साथ एक और बार चर्चा कर देता हूं। प्रोविडेंट फंड होता क्या है बेटा, आपके साथ चर्चा कर देता हूं, एक बार सुन लेना। बेटा होता क्या है provident fund? Provident fund is a account, simple सी बात बोलता हूं। प्रोविडेंट फंड एक अकाउंट होता है बेटा। बाबू मान लो आज आपकी नौकरी लगती है और आज आपकी नौकरी पे पैकेज लगता है नाइन लाख पर एनम। आज आपकी नौकरी लगी बेटा और आपका पैकेज लगा नौ लाख रुपए पूरे साल का, nine lakh per annum package है आपका। आपने लोगों को ऐसा कहता सुना होगा बेटा कि मेरा पैकेज है नाइन लाख पर एनम, पर मेरे हाथ में बेटा, इन हैंड मेरे हाथ में बेटा सेवन लाख एटी थाउजेंड आते हैं। मतलब जब पैकेज नौ लाख रुपए का तो इन हैंड नौ लाख क्यों नहीं आते बेटा? लोग बहुत बोलते हैं ऐसा कि मेरा पैकेज नाइन लाख का है, इन हैंड सेवन एटी आते हैं। मतलब पैकेज नौ लाख तो बेटा नौ लाख क्यों नहीं आ रहे हाथ में बाबू, सेवन एटी क्यों आ रहे हाथ में बेटा? ये एक लाख बीस हजार रुपए ना दो जगह पर चले जाते हैं। आपका एम्प्लॉयर क्या करता है बेटा, आपका जो मालिक होता है वो क्या करता है बेटा, ये नौ लाख उसने आपको देना है, उसने बेटा क्या करा, ये कुछ पैसे इनकम टैक्स के काट के सरकार को जमा करा दिए। आपके नौ लाख रुपए की इनकम पे जो टैक्स बैठता था बेटा, उसने आपका काटा और बेटा सरकार को जमा करा दिया। एक तो ये काम हुआ, और बेटा एक लाख बीस हजार में से एक जगह पर वो और पैसा काटता है। कहां काटता है समझाता हूं बेटा, प्रोविडेंट फंड में। बाबू होता क्या है, इंडिया में नियम है बेटा, आप जितना पैसा अपने प्रोविडेंट में फंड में कंट्रीब्यूट करते हैं उतना ही आपका एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है, और ये पैसा आपको at the time of retirement दिया जाता है बेटा, रिटायरमेंट के दिन दिया जाता है। मेरे प्यारे बच्चों मान लो आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो पांच हजार रुपए महीना, पांच हजार रुपए महीना कंट्रीब्यूट कर रहे हो, तो बेटा पांच हजार रुपए महीना एम्प्लॉय ने डाले, आपका एम्प्लॉयर भी पांच हजार रुपए महीना डालेगा। यानी कि बेटा ये पैसे किसके मिलेंगे बेटा, दस हजार रुपए महीना बेटा कटते चले जाएंगे। पांच हजार रुपए महीना आपकी सैलरी में से काटता रहेगा वो, और पांच हजार रुपए महीना अपनी जेब से डालता रहेगा बेटा। उसने आपसे पूछा आपने कितना कंट्रीब्यूट करना है, आपने कहा पांच हजार रुपए महीना, तो उसने कहा मैं सैलरी से काट के दूंगा आपको। उसने साठ हजार रुपए तो पूरे साल में बेटा ये काटे आपके, और साठ हजार रुपए टैक्स जमा कराया सरकार को बेटा। तो बेटा आपने अपनी जेब से पांच हजार रुपए महीना दिया अपने प्रोविडेंट फंड में। प्रोविडेंट फंड एक अकाउंट है, एक अकाउंट में डलते जा रहे हैं, वो अकाउंट आपके नाम पर है बेटा, और एम्प्लॉय भी, एम्प्लॉयर भी डाल रहा है और एम्प्लॉय भी डाल रहा है, दस हजार रुपए महीना आपके जुड़ते चले जा रहे हैं बेटा। एम्प्लॉयर इसको अपनी बुक्स में लायबिलिटी खड़ी करके रखता है कि उसको फ्यूचर में पे करना है एम्प्लॉय को।
एम्प्लॉय को बेटा उसको पे करना है। देखो उसने लाइबिलिटी में दिखाया हुआ है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड पांच लाख रुपए कि बेटा एक एम्प्लॉय के दस दस हजार रुपए महीना जुड़ते हुए पचास महीने हो चुके हैं, मैंने पांच लाख रुपए उसको देने हैं अपॉन रिटायरमेंट। मेरे प्यारे बच्चों एक बात को बहुत आराम से समझ के चलना, ये पैसा फ्री है ही नहीं, इसके अगेंस्ट तो सारी लाइबिलिटी है, सारी लाइबिलिटी। बच्चे इस चीज को कभी समझ नहीं पाते, कभी बेस ही नहीं पता होता बेटा एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड का। बेटा सारी लाइबिलिटी है, ये पूरे पांच लाख पचास महीने हो चुके हैं, दस हजार रुपए महीना जुड़ रहा है, पांच लाख के पांच लाख की इसके अगेंस्ट लाइबिलिटी है। इससे एक पैसा भी बांटने की भूल मत कर देना बेटा। मैं बहुत सारे बच्चों को देखता हूं मिनट नहीं लगाते, रट्टा इतना मारते, लिखते हैं employee provident fund debit to A's capital to B's capital. अरे किस बात का, एम्प्लॉय का प्रोविडेंट फंड भी पार्टनर में बांट दिया, क्या ये पार्टनर को बिलोंग करता है क्या बेटा? नहीं, आपकी पार्टनरशिप फर्म में बहुत सारे एम्प्लॉय काम करते हैं, ये उनको बिलोंग करता है बेटा, उनके दिन रात महीने की पसीने की कमाई है मेरे प्यारे बच्चों, ये उनको रिटायरमेंट पे देनी है आपको, ये कोई फ्री प्रॉफिट नहीं है जिसको बांट जाओगे खा जाओगे बेटा। तो बेटा इस फंड के अगेंस्ट सारी लाइबिलिटी होती है बेटा, ये कभी कोई फ्री प्रॉफिट नहीं है बेटा, तो बांटना नहीं है। मैंने नाम लिखा है बेटा not to be distributed, और बेटा इस पे स्टार जरूर मार्क कर लेना, मैं पक्का बोल रहा हूं ये बोर्ड्स में जरूर आएगा, ये नाम जरूर आएगा और आपके दोस्त बांट के आएंगे। अभी आपको दिखाऊंगा किसी दिन, पक्का दिखाऊंगा मैं आपको ये, ठीक है ना बेटा। स्टार नहीं बांटना। लो जी बात करते हैं कंटिंजेंसी रिजर्व की। बेटा नाम ही क्या है, कंटिंजेंसी। अगर कोई कंटिंजेंसी अराइज हुई तो मीट आउट कर लेंगे, अगर अराइज नहीं हुई तो मेरे प्यारे बच्चों ये भी फ्री प्रॉफिट है, बांट देना। बस इतनी सी बात मैं बोलना चाहूंगा। लो प्यारे बच्चों खत्म हो गई मेरी ये बात। अगर मैं लॉसेस से बात करूं बेटा तो एक और लॉस होता है एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस। इस पे मैंने चर्चा भी की थी बेटा कभी ना कभी, it is a deferred revenue expenditure, मैंने चर्चा की थी बेटा। बाबू ये कोई मेरा प्रॉफिट्स नहीं है, ये पहली बात तो एसेट साइड में दिखाया जाता है बेटा, यानी कि डेबिट है यानी कि लॉसेस है बेटा, ये सिर्फ मेरा खर्चा होता है बेटा। और बेटा एक ही इलाज है ऐसी चीजों का, अगर ये डेबिट है इसको बुक से खत्म कर दो, क्रेडिट में दिखा दो और पार्टनर्स की कैपिटल को कम कर दो। बेटा ये खर्चा भी ओल्ड पार्टनर को बिलोंग करता है तो ओल्ड पार्टनर में बढ़ जाएगा, उनकी कैपिटल कम कर दी जाएगी। बेटा जैसे पी एंड एल लॉस है बेटा, advertisement suspense is also a loss, ये डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। कभी आप कहोगे इसकी बहुत डिटेल चर्चा करनी है तो बेटा एक क्लास में जरूर कर दूंगा इसकी चर्चा, लेकिन मैंने पहले की है आपके साथ इसकी चर्चा, तो इसलिए मैं आप टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता। लो बेटा एक क्वेश्चन बुक का करके जाएंगे, ठीक है ना, और बाकी कुछ होमवर्क दूंगा आपको।
एक क्वेश्चन बुक से करते हैं बेटा। बाबू मैं क्वेश्चन नंबर तिरेपन पर हूं, मैंने अभी बीच के क्वेश्चन छियालीस टू बावन छोड़ दिए हैं बेटा, नेक्स्ट क्लास में उनकी चर्चा करेंगे। मैं क्वेश्चन नंबर तिरेपन पर हूं, बहुत जल्दी से आप मेरे साथ साथ पढ़ रहे हैं। कहता है Ram and Shyam were partner in a firm sharing profit and losses in the ratio of two ratio one. Ram और श्याम किसी पार्टनरशिप फर्म के पार्टनर हैं, टू रेशो वन बेटा ओल्ड बेटा पी एस आर है उनकी। Mohan was admitted for the one third share in a profit. Mohan बेटा one third share of profit के लिए आया है। कहता है on the date of Mohan's admission the balance sheet of Ram and Shyam showed a general reserve of two lakh fifty thousand and a credit balance of fifty thousand in P and L account. Pass the necessary journal entry on the treatment of these item on the Mohan's admission. बेटा मोहन का जब एडमिशन हुआ तो बेटा जनरल रिजर्व ढाई लाख रुपए था और credit balance in the P and L that means profit बेटा पचास हजार रुपए थे। बेटा किसको बिलोंग करते हैं ये बेटा? राम और श्याम की बेटा जिंदगी भर की कमाई है बेटा। टू रेशो वन बेटा ओल्ड रेशो है, बांट दो पार्टनर्स में, old partner in a old ratio. लो प्यारे बच्चों, मैं क्वेश्चन नंबर तिरेपन करने में बेटा एक सेकंड लूंगा, खत्म हो गया। फॉर्मेट आप बनाना बेटा, फॉर्मेट मैं नहीं बना रहा हूं। लो तो क्या करूं बेटा बाबू, रिजर्व, जनरल रिजर्व और credit balance of P and L liability में दिखाया होगा बैलेंस शीट में, और मुझे खत्म करना है बुक से, तो बेटा मैं डेबिट कर रहा हूं। क्रेडिट चीज को डेबिट करके ही खत्म किया जा सकता है। लो खत्म कर दिया मैंने बेटा। किसमें बांट दिया? राम और श्याम, पुराने पार्टनर पुरानी ratio, old partner old ratio. क्या ये इतना सिंपल है? मैं तो पहले ही कह रहा था बेटा बहुत सिंपल है, खोदा पहाड़ और निकली चुइयां। इतनी मेहनत करी और इतनी सिंपल सिंपल एंट्री। लो प्यारे बच्चों, ढाई लाख और पचास हजार को बांट दिया, old ratio is two ratio one being reserves distributed. बेटा ये दोनों फ्री प्रॉफिट है, इसलिए मेरे दिमाग में ये भी नहीं आता कि मैं कुछ सोचूं, ठीक है ना। मैंने फटाफट से बांट दिया, मैंने सोचा ही नहीं कोई लाइबिलिटी होगी इसके अगेंस्ट। ये फ्री प्रॉफिट्स है बीइंग रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड। चौवन क्वेश्चन पढ़ो बेटा। X and Y are partner in a firm sharing profit and losses in the ratio of three ratio two. X और Y partner है बेटा, ओल्ड रेशो दी हुई है आपको कितनी, three ratio two. On first of April they admit Z for the one fifth share. On that date the balance of one lakh fifty thousand in a general reserve and debit balance of twenty thousand in a P and L account of the firm. Pass the necessary journal entry. बेटा जनरल रिजर्व डेढ़ लाख का पड़ा है और बीस हजार रुपए के लॉसेस पड़े हैं, दोनों खत्म करो बेटा, old partner old ratio. General reserve account debit, combo entry नहीं हो सकती बेटा, एक प्रॉफिट है और एक loss. General reserve account debit to X capital account तो वाई is capital account. मेरे प्यारे बच्चों कितना है जनरल रिजर्व? जनरल रिजर्व है डेढ़ लाख रुपए का। तो बेटा आपने किस रेशो में बांटना है? थ्री रेशो टू में बांटना है बेटा। नाइन्टी थाउजेंड और सिक्सटी थाउजेंड एक्स और वाई में बट जाएगा, बीइंग रिजर्व डिस्ट्रीब्यूटेड। लो बेटा दूसरी एंट्री करने के लिए स्पेस की कमी है, मैं रब कर देता हूं यहां से। ओहो मैंने नरेशन भी रब कर दी, लिख लेना। चलो दूसरी एंट्री क्या होगी बेटा? प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस है, यानी कि बेटा एसेट है डेबिट है ना, खत्म करने के लिए क्या करूं बेटा? क्रेडिट कर दो। To P and L account twenty thousand debit कर रहा हूं बेटा इनके कैपिटल में, X capital account debit, Y capital account debit. चाहे प्रॉफिट है चाहे लॉसेस हैं, पुराने पार्टनर को मिलेंगे पुरानी रेशो में। अगर लॉसेस हैं तो आपकी गलतियां हैं बेटा, और प्रॉफिट है तो मेरे प्यारे बच्चों आपकी मेहनत है, चाहे गलती है चाहे बेटा आपकी मेहनत है, मिलने की आपको ही, बीइंग लॉसेस डिस्ट्रीब्यूटेड। तो बेटा मैंने क्वेश्चन नंबर तिरेपन करा, मैंने क्वेश्चन नंबर चौवन करा, पचपन होमवर्क। क्वेश्चन नंबर पचपन में आप होमवर्क क्या कर रहे हैं? ए टू ई पार्ट। मेरे प्यारे बच्चों एफ पार्ट अभी मत करना, एफ पार्ट हम करेंगे कुछ दिन में करेंगे, कुछ नई बात है इसमें, तो एफ पार्ट में अभी नहीं करा रहा बेटा, ए टू ई होमवर्क है बेटा क्वेश्चन नंबर पचपन का, और ये हो जाएगा बहुत ईजिली। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे बेटा। नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे, एक नेक्स्ट कंसेप्ट की चर्चा करेंगे बच्चों। Bye bye.